नमस्कार दोस्तों, सुगम ज्ञान चैनल में आपका स्वागत है और एक बार फिर मैं एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज का हमारा वीडियो वीकली करंट अफेयर्स पर आधारित है और इसमें हम लोग 1 नवंबर 2020 से 7 नवंबर 2020 के बीच में जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम हुआ है उस पर आधारित प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किसे मुख्य सूचना आयुक्त की शपथ दिलाई है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है यशवर्धन कुमार सिन्हा। यशवर्धन कुमार सिन्हा भारत के मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त किए गए हैं और साथ ही यशवर्धन सिन्हा द्वारा सरोज पुन्हानी, हीरालाल समारिया और उदय माहुरकर को अन्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने किस आईआईटी में भारतीय ज्ञान प्रणाली हेतु उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किए जाने की घोषणा की है? इस प्रश्न का सही उत्तर है आईआईटी खड़गपुर। आईआईटी खड़गपुर में भारतीय ज्ञान प्रणाली हेतु उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा। और अगर बात करें केंद्रीय शिक्षा मंत्री की, तो अभी वर्तमान में केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं रमेश पोखरियाल निशंक। अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य की राज्य सरकार ने सब्जियों व फूलों के लिए Indo Dutch centre of excellence की शुरुआत की है? इस प्रश्न का सही उत्तर है केरल। केरल के वायनाड जिले में ये शुरुआत की जाएगी Indo Dutch centre of excellence की। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत की ग्रीनको कंपनी ने किस देश की कंपनी सनम के साथ समझौता किया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है इटली। इटली की ऊर्जा अवसंरचना फर्म सनम और भारत की अक्षय ऊर्जा कंपनी ग्रीनको के बीच एक समझौता हुआ है और यह समझौता भारत में हाइड्रोजन मूल्य श्रृंखला को विकसित किए जाने के लिए किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, टाटा टेक्नोलॉजीज ने किस राज्य के आईटीआई के आधुनिकीकरण हेतु राज्य सरकार से करार किया है? इस प्रश्न का सही उत्तर है कर्नाटक। कर्नाटक राज्य में जो स्थित आईटीआई हैं उनके आधुनिकीकरण के लिए टाटा टेक्नोलॉजीज ने करार किया है। कर्नाटक के डेढ़ सौ आईटीआई के आधुनिकीकरण के लिए कुल 4600 करोड़ रुपयों की लागत आएगी।
अगला प्रश्न देखते हैं, किस देश ने भारतीय नागरिकों के प्रवेश पर अस्थायी रूप से प्रतिबंध लगा दिया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है चीन। चीन की सरकार ने भारतीय नागरिकों के प्रवेश पर अस्थायी रूप से प्रतिबंध लगा दिया है और ये कदम कोविड नाइन्टीन की समस्या समस्या के चलते उठाया गया है। भारत के साथ ही ब्रिटेन, फिलीपींस, बेल्जियम और फ्रांस भी सूची में शामिल हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, किस ई कॉमर्स कंपनी ने हाल ही में मोबाइल गेमिंग स्टार्टअप मोर्चा का अधिग्रहण किया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है फ्लिपकार्ट। यह पहला लाइव सोशल गेमिंग प्लेटफॉर्म है जिसे हेलो प्ले चलाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, बिना इंटरनेशनल डेब्यू के 100 आईपीएल मैच खेलने वाले पहले क्रिकेटर कौन बने हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है सूर्य कुमार यादव। सूर्य कुमार यादव बिना इंटरनेशनल डेब्यू के 100 आईपीएल मैच खेलने वाले पहले क्रिकेटर बन गए हैं और ये आईपीएल में मुंबई इंडियंस की ओर से खेलते हैं। इस रिकॉर्ड के साथ ही अंतर्राष्ट्रीय डेब्यू से पहले 2000 रन बनाने वाले भी पहले खिलाड़ी बन गए हैं सूर्य कुमार यादव। अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य सरकार ने कोरोना व प्रदूषण की समस्या के चलते राज्य में पटाखे जलाने पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगा दिया है? इस प्रश्न का सही उत्तर है दिल्ली। यह प्रतिबंध राज्य में 7 नवंबर से 30 नवंबर तक लागू रहेगा। दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल। अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य सरकार ने नौकरियों में स्थानीय लोगों को 75% आरक्षण देने की घोषणा की है? इस प्रश्न का सही उत्तर है हरियाणा। हरियाणा की खट्टर सरकार ने पचास हजार से कम इनकम वाली प्राइवेट नौकरियों में स्थानीय लोगों को 75% आरक्षण देने की योजना बनाई है। राज्यपाल की मजबूर मंजूरी के बाद यह कानून बन जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रसार भारती ने हाल ही में कितने नए चैनल लॉन्च किए हैं? इस प्रश्न का सही उत्तर है इक्यावन। प्रसार भारती ने हाल ही में इक्यावन नए चैनल लॉन्च किए हैं। प्रसार भारती ने इलेक्ट्रॉनिक्स व सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा संचालित भू सूचना विज्ञान संस्थान और भास्कराचार्य राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुप्रयोग संस्थान के साथ एक समझौता किया है। इस समझौते के ज्ञापन के तहत प्रसार भारती ने इक्यावन डीटीएच शिक्षा टीवी चैनलों को लॉन्च किया है।
अगला प्रश्न देखते हैं, केंद्र सरकार ने देश में टेलीविजन रेटिंग एजेंसियों पर दिशा निर्देश की समीक्षा हेतु किसकी अध्यक्षता में समिति गठित की है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है शशि शेखर वेमपति। इस समिति के अध्यक्ष शशि शेखर वेमपति प्रसार भारती के सीईओ हैं। अगला प्रश्न, किस राज्य ने सीबीआई के साथ आम सहमति को वापस ले लिया है? इस प्रश्न का सही उत्तर है केरल। केरल ऐसा करने वाला देश का पांचवा राज्य बन गया है। अब सीबीआई को केरल में किसी केस की जांच करने के लिए राज्य सरकार से मंजूरी लेनी पड़ेगी। अगला प्रश्न, भारतीय मूल के चार अमेरिकी सांसदों में से कितनों को एक बार फिर चुना गया है? इस प्रश्न का सही उत्तर है चार। भारतीय मूल के अमेरिकी मिनिस्टर्स अमी बेरा, राजा कृष्णमूर्ति, रो खन्ना व प्रमिला जयपाल को एक बार फिर प्रतिनिधि सभा के लिए चुना गया है। अगला प्रश्न, किस राज्य की सरकार ने ई वाहनों की खरीद पर 100% की छूट देने की घोषणा की है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है तमिलनाडु। तमिलनाडु की पलानीस्वामी सरकार ने ई वाहनों पर 100% टैक्स की छूट दी है और सरकार ने मोटर वाहन टैक्स में यह छूट साल 2022 तक के लिए प्रदान की है। अगला प्रश्न देखते हैं, विकेट कीपर रहे लियोन रांकी को किस देश की क्रिकेट टीम की बल्लेबाजी का कोच नियुक्त किया गया है? इस प्रश्न का सही उत्तर है न्यूजीलैंड। इनका जन्म न्यूजीलैंड में हुआ था, परंतु इन्होंने अपने क्रिकेट करियर की शुरुआत ऑस्ट्रेलियाई टीम की ओर से की थी। अगला प्रश्न देखते हैं, किस फिल्म अभिनेता का बीमारी के बाद हाल ही में मात्र 46 वर्ष की अवस्था में निधन हो गया? इस प्रश्न का सही उत्तर है फराज खान। इन्हें लोकप्रिय फिल्म मेहंदी में मुख्य भूमिका में देखा गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, यूनेस्को ने पन्ना टाइगर रिजर्व को बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया है, यह किस राज्य में अब स्थित है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है मध्य प्रदेश। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि पन्ना टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है, तो मध्य प्रदेश में है और यूनेस्को ने इसे बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया है। इसकी जानकारी केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने दी। वर्तमान में विश्व में कुल 714 बायोस्फीयर रिजर्व हैं।
अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय सेलफोन कंपनी माइक्रोमैक्स ने बाजार में अपने दो नए स्मार्टफोन लॉन्च किए हैं, यह किस देश की सेलफोन कंपनी है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है भारत। यह दो नए मॉडल I N series के I N note one और I N one B हैं। इस प्रश्न में थोड़ी गलती हो गई है, ये भारतीय नहीं लिखा होना चाहिए था यहाँ, इसके लिए सॉरी। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय नौसेना का जहाज आईएनएस ऐरावत हाल ही में 100 टन की खाद्य सहायता के साथ किस देश पहुंचा? इस प्रश्न का सही उत्तर है सूडान। सूडान में भारतीय नौसेना का जहाज आईएनएस ऐरावत 100 टन खाद्य सामग्री की सहायता लेकर पहुंचा है। सूडान की बात करें तो सूडान का मैप यहाँ दिया गया है। सूडान से जो लगे हुए देश हैं वो Egypt, Libya, Chad, C A R, South Sudan और इथोपिया और एरिट्रिया। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय नौसेना का जहाज जो है वो आईएनएस ऐरावत हाल ही में 100 टन की खाद्य सहायता के साथ सूडान पहुंचा है और यह सहायता मिशन सागर टू के पहले चरण की तहत पहुंचाई गई है। इसके दूसरे चरण के तहत दक्षिणी सूडान, इरिट्रिया व जिबूती को भारत से खाद्य सहायता पहुंचाई जाएगी। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किस देश के पहले परमाणु ऊर्जा संयंत्र का संचालन शुरू हुआ है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है बेलारूस। अगला प्रश्न देखते हैं, किस देश के क्रिकेटर मर्लोन सैमुअल्स ने क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? इस प्रश्न का सही उत्तर है वेस्ट इंडीज। अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य सरकार ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत फोर्टिफाइड चावल के वितरण की घोषणा की है? इस प्रश्न का सही उत्तर है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ की भू, भूपेश बघेल सरकार ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत इसके वितरण की योजना बनाई है। यह चावल vitamin B twelve, iron, folic acid समृद्ध फोर्टिफाइड चावल का मिश्रण है। अगला प्रश्न देखते हैं, केंद्र सरकार ने 16 राज्यों व 3 केंद्र शासित प्रदेशों के लिए कितनी धनराशि जीएसटी मुआवजे के रूप में आवंटित की है? इस प्रश्न का सही उत्तर है 600 करोड़ रुपए। यह इस मुआवजे की दूसरी किस्त होगी। अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य ने गरीब परिवारों और सार्वजनिक कार्यालयों के लिए मुफ्त इंटरनेट सुविधा प्रदान करने की योजना लॉन्च की है? इस प्रश्न का सही उत्तर है केरल।
अगला प्रश्न देखते हैं, इंडिया इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ओमपुरी। दिवंगत फिल्म अभिनेता ओमपुरी को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, बीसीसीआई ने आगामी महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट के लिए किस कंपनी को टाइटल स्पॉन्सर घोषित किया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है जियो। जियो को बीसीसीआई ने आगामी महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट की सीरीज के लिए कंपनी का कंपनी को टाइटल स्पॉन्सर घोषित किया है। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री मेसुत येलमाज का निधन हो गया? इस प्रश्न का सही उत्तर है तुर्की। अगला प्रश्न देखते हैं, क्रिकेटर शेन वॉटसन ने हाल ही में क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की, वे आईपीएल की किस टीम की ओर से खेलते थे? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है चेन्नई। अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य सरकार ने कोरोना संकट के चलते राज्य में 30 नवंबर तक लॉकडाउन बढ़ा दिया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल ने 30 नवंबर तक लॉकडाउन को बढ़ा दिया है। अगला प्रश्न देखते हैं, किस राज्य ने चीनी पटाखों के आयात व बिक्री को दंडनीय अपराध घोषित किया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है हरियाणा। इससे पहले कोविड 19 के चलते राजस्थान सरकार पटाखों की बिक्री पर रोक लगा चुकी है। अगला प्रश्न देखते हैं, फर्राटा धाविका दुती चंद्रा को किस राज्य ने समय से पहले ही पदोन्नति देने की घोषणा की है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ओडिशा। अगला प्रश्न देखते हैं, आईपीएल में 1000 छक्के लगाने वाले पहले क्रिकेटर क्रिस गेल किस देश की टीम के खिलाड़ी हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है वेस्ट इंडीज और ये आईपीएल में किंग्स इलेवन की तरफ से खेलते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, अडानी समूह को अगले कितने वर्षों के लिए मंगलूर हवाई अड्डे का प्रभार मिल गया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है 50 साल। अगला प्रश्न, केंद्र सरकार ने किस खाद्य पदार्थ के बीज के निर्यात पर तत्काल प्रभाव से रोक लगा दी है? इस प्रश्न का सही उत्तर है प्याज। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने यह जानकारी दी कि प्याज की बढ़ती कीमतों के चलते यह निर्णय लिया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में मेरी सहेली पहल मेरी सहेली पहल की शुरुआत किसके द्वारा की गई है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है भारतीय रेलवे।
भारतीय रेलवे में महिलाओं की सुरक्षा हेतु रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ की मदद से शुरू की गई ये पहल है और पहले इससे दक्षिण पूर्व रेलवे में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर शुरू किया गया था। महिलाओं से मिली सकारात्मक प्रतिक्रिया के बाद अब इसका विस्तार किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, सर शॉन कॉनरी का हाल ही में निधन हो गया, वे कौन थे? तो वो एक फिल्म अभिनेता थे और हॉलीवुड के मशहूर फिल्म अभिनेता सर शॉन कॉनरी का 31 अक्टूबर को 90 वर्ष की अवस्था में निधन हो गया। मशहूर फिल्मी कैरेक्टर जेम्स बॉन्ड के बड़े पर्दे पर पहचान दिलाने का श्रेय इन्हीं को जाता है। इन्होंने अपनी कुल सात फिल्मों में जेम्स बॉन्ड के किरदार को निभाया। साल उन्नीस सौ चौरासी में आई सर शॉन कॉनरी की अभिनीत film Indiana Jones and the Temple of Doom में भारतीय फिल्म कलाकार अमरीश पुरी ने भी अहम भूमिका निभाई थी। तो ये थे आज के वीडियो के प्रश्न। हमें उम्मीद है आपको हमारे ये प्रश्न ज़रूर पसंद आए होंगे और वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही शेयर करना भी ना भूलें। और अभी इन्हीं प्रश्नों में से एक प्रश्न आपके लिए है, इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में अवश्य दें। और ये रहा आपके लिए प्रश्न, यूनेस्को ने पन्ना टाइगर रिजर्व को बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया है, यह किस राज्य में अवस्थित है? हमारे पास ऑप्शंस हैं A Rajasthan, B Himachal Pradesh, C Madhya Pradesh, D Gujarat. आपको सही उत्तर कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है और साथ ही अगर आपका कोई सुझाव हो या शिकायत हो तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अगर आप Daily करंट अफेयर्स पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट www.sugamgyan.com पर जाकर पढ़ सकते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।